नमस्कार मेरे प्यारे साथियों, आज के इस सेशन में जानेंगे C++ प्रोग्राम आप कैसे क्रिएट करेंगे दो नंबर्स को ऐड करने का। जितने भी पॉसिबल प्रोग्राम बन सकते हैं मेथड से, तरीके से मैं आपको बताने का प्रयास करूंगा। सो लेट्स स्टार्ट। जैसा कि अब तक की लेक्चर्स में आप कंसोल पे आउटपुट शो करना, कंसोल से इनपुट लेना सब सीख चुके हो। आइए देखते हैं कि आप किस प्रकार से इम्प्लीमेंट करोगे। सबसे पहला जो केस है, ये केस ये हो सकता है कि जो वैल्यू है ये प्री डिफाइंड है। तो मैंने यहाँ पर इंटीजर टाइप के दो वेरिएबल क्रिएट किए। एक का नाम है नम वन, जिसके अंदर हमने असाइन कर दिया है 140। अगला वेरिएबल है नम टू, जिसको हमने असाइन कर दिया है 150 से, या मैं कर देता हूँ 78 से। तो हमारे पास दो वेरिएबल हैं, नम वन और नम टू, जो कि इंटीजर टाइप के हैं। मुझे इन दोनों का सम फाइंड आउट करना है, तो मैंने यहाँ पर लिखा सी आउट, इसके बाद में स्ट्रीम इंसर्शन ऑपरेटर, पैरेंथेसिस के अंदर हमने कर दिया नम वन प्लस नम टू, कि भाई जो वैल्यू नम वन के अंदर है उसमें आप नम टू की वैल्यू को ऐड कर दीजिए। मैंने रन पे क्लिक किया तो जो आउटपुट है वो आपके सामने कुछ इस प्रकार से आने वाला है, आ चुका है 218। बट यहाँ पर जो रिजल्ट आया है ना, वो प्री डिफाइंड वैल्यूज़ का था, मीन्स वैल्यू हमने पहले से इनिशलाइज कर दी थी। रिक्वायरमेंट मेरी ये है कि भाई मुझे जो नंबर हैं वो लेने हैं यूजर से, इसका प्रोग्राम क्रिएट करिए। तो बिल्कुल सिंपल है, हम बनाएंगे दो वेरिएबल, एक रहेगा नम वन और एक का नाम मैंने कर दिया नम टू। अब चूंकि हमें कंसोल से इनपुट लेना है तो हम यहाँ पर सी इन इस मेथड का यूज़ करेंगे। स्ट्रीम एक्सट्रैक्शन ऑपरेटर, या मैं चाहता हूँ तो मैं यहाँ पर ले सकता हूँ सबसे पहले एक मैसेज कि भाई पहला नंबर इनपुट करिए, तो सी आउट और एंटर फर्स्ट नंबर, और मैंने उसे नम वन इस वेरिएबल में स्टोर कर लिया। इसी प्रकार से मैं इसकी फ़ोटो कॉपी करता हूँ, ओनली तीन रुपये <laughs> और मैंने यहाँ पे कर दिया एंटर सेकंड नंबर, और उस वैल्यू को हमने नम टू में स्टोर कर दिया। देन सी आउट की सहायता से यहाँ पर दोनों वैल्यूज़ का जो सम आया वो हमने यहाँ पर प्रिंट कर दिया।
तो यहाँ पर सबसे पहले पूछेगा फर्स्ट नंबर एंटर करने के लिए। तो अभी ये प्रोग्राम कंपाइल हो रहा है, देन एग्जीक्यूट होगा और एंटर फर्स्ट नंबर मैंने इनपुट किया 52, एंटर सेकंड नंबर 78, तो यहाँ पर लिख के आ चुका है 130। अगर आप चाहें तो इसी को थोड़ा सा मॉडिफाई कर सकते हैं। मैंने क्या किया है, जो कैलकुलेशन है वो यहाँ पर की है। अगर आप चाहें तो इसके लिए आप एक एक्स्ट्रा लाइन ले सकते हो। मैंने कर दिया नम वन प्लस नम टू। चूँकि आपको पता है, क्या पता है सर, हमें ये पता है अच्छी तरीके से कि सबसे पहले पहले नंबर के लिए पूछा जाएगा। फॉर एग्जांपल यूजर ने इनपुट किया 20, तो जो नम वन है इसमें आ जाएगा 20। Then enter second number, for example 10 enter किया गया तो नम टू में आ जाएगा 10। मैंने किया है नम वन प्लस नम टू, तो 20 प्लस 10 कितना आएगा 30। इट मीन्स कि यहाँ पर एक नया वैल्यू जनरेट होगा, तो उस वैल्यू को भी मुझे क्या करना पड़ेगा, स्टोर करना पड़ेगा। और स्टोर करने के लिए मैंने एक वेरिएबल क्रिएट किया लाइक रिजल्ट, और जो भी इन दोनों का सम आएगा वो हमने रिजल्ट नाम के वेरिएबल में स्टोर कर लिया। इक्वल लगाने के बाद इसको हमने यहाँ से कर दिया और उसके बाद जो वैल्यू रिजल्ट में थी वो मैंने यहाँ से प्रिंट कर दी। रन करिए और यहाँ पे कंपाइल हो चुका है। हाँ, enter first number forty, enter second number eighty five, तो यहाँ पर लिख के आ चुका है 125। इसके आउटपुट को थोड़ा सा और कॉम्प्लिकेटेड करते हैं। लाइक मैंने कहा कि जो आउटपुट है वो कुछ इस प्रकार से आए। फॉर एग्जांपल यूजर ने इनपुट किया 100 और यहाँ पर इनपुट किया 200, तो जो आंसर आए ना, अभी के केस में क्या हो रहा है, आंसर डायरेक्ट प्रिंट हो जा रहा है, यानी कि यहाँ से कितना आ जाएगा, 300 आ जाएगा। बट मैं चाहता हूँ कि आउटपुट कुछ इस प्रकार से आए कि भाई the sum of 100 and 200 is equal 300, यानी कि जो आउटपुट आए ना वो कुछ इस प्रकार से आए। तो ये इस प्रकार से आउटपुट आप कैसे प्रिंट करोगे, आइए उसके बारे में जानते हैं। तो मैं इसको यहाँ से डिलीट कर देता हूँ। अब यहाँ पर देखते हैं, ध्यान से देखिएगा। अगर आप ध्यान से देखें तो the sum of जो इतना कंटेंट है ना ये फिक्स है, यानी कि कांस्टेंट है। तो हम यहाँ पर आएंगे सी आउट में और यहाँ पे लगाएंगे डुअल कोट। मैंने लिखा the sum ऑफ। अब चूंकि जो ये हंड्रेड है ना, जो यहाँ पर वैल्यू आएगी वो वैल्यू वो वैल्यू है जो यूज़र ने नम वन के अंदर इनपुट किया था। चूँकि नम वन variable है तो मुझे यहाँ पर फिर से उसको कॉन्कैटिनेट करना पड़ेगा और मैंने यहाँ पर लिखा स्ट्रीम इंसर्शन ऑपरेटर और जो वैल्यू नम वन के अंदर है वो हमने यहाँ से प्रिंट कर दी। ठीक है, तो इतना हम यहाँ पे आ चुके हैं। Then and, and fix है तो फिर से हम लोग यहाँ पर लगाएंगे इंसर्शन ऑपरेटर और डुअल कोट के अंदर लिखेंगे एंड। इसके बाद में प्रिंट करना है सेकेंड वैल्यू और जो सेकेंड वैल्यू है वो नम टू नाम के variable में है, तो फिर से हमें यहाँ पर लगाना पड़ेगा स्ट्रीम इंसर्शन ऑपरेटर और लिखना पड़ेगा नम टू। इसके बाद में लिखना है is equal जो कि कांस्टेंट है, तो फिर से यहाँ पर वही काम करना है, इक्वल लगाइए is equal और इसके बाद में हमने तीन सौ जो रिजल्ट आएगा वो रिजल्ट नाम के variable में है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया कि भाई जो वैल्यू रिजल्ट में है उसको प्रिंट कर दीजिए। बस जो काम था काम पैंतीस हो चुका है। इसको मैंने किया रन, तो सबसे पहले ये कंपाइल होगा, then execute होगा। आपको बताना है कमेंट में कि जो c++ की फाइल्स होती हैं उनका फाइल एक्सटेंशन क्या होता है, c++ को किसके द्वारा डेवलप किया गया था और किस ईयर में। तो ये पूछ रहा है एंटर फर्स्ट नंबर, इनपुट कर दिया लाइक मैंने one thousand fifty, enter second number seven forty, तो यहाँ पर लिख के आ चुका है the sum of one fifty and seven forty is seventeen ninety. I hope कि आपको समझ में आया होगा कि आप किस प्रकार से c++ में दो नंबर्स को ऐड करने वाला प्रोग्राम कितनी प्रकार से क्रिएट कर सकते हो। अगर आप चाहें तो आप इसको यहाँ से रिमूव कर दीजिए, है ना, और यहाँ पे आप इस प्रकार से कर दीजिए, तो ऐसा भी आप कर सकते हो। ठीक है, ऐसा भी आप कर सकते हो। तो मुझे यहाँ पर इसकी रिक्वायरमेंट नहीं होगी और ये भी मुझे नहीं चाहिए होगा। सेव करिए तो भी आपके सामने जो आउटपुट है वो प्रॉपर फॉर्मेट में ही आएगा। कंपाइलेशन हो रहा है, इसके बाद में एग्जीक्यूशन होगा। एंटर फर्स्ट नंबर मैंने किया टू, ओहो टू पॉइंट मैंने कर दिया जल्दबाजी में, कोई नहीं, दोबारा करते हैं। I hope कि आप लोगों ने वीडियो को लाइक कर दिया होगा। अगर आपने अभी तक ओ लेवल या फिर ए लेवल का पेड बैच ज्वाइन नहीं किया है तो सिंपली आप एग्ज़ाम जिला डॉट कॉम इस वेबसाइट को ओपन करिए, मिलेगा ऑप्शन स्टोर का। यहाँ पर आने के बाद आप ए लेवल के जो बैच हैं या वेब डिज़ाइनिंग का बैच है इसको आप ज्वाइन कर सकते हो। तो enter first number twenty five, second number seventy eight, तो the sum of twenty five and seventy eight is one zero three. I hope कि आपको समझ में आ गया होगा। जय हिंद, वंदे मातरम, thank you.